Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं सांसदों के निलंबन के बारे में। ये इस वजह से भी महत्वपूर्ण है क्योंकि इतने अधिक सांसदों का निलंबन इससे पहले कभी नहीं हुआ। विपक्षी सांसदों के निलंबन के मुद्दे पर विपक्ष के 49 और सांसदों को पूरे सत्र के लिए सस्पेंड कर दिया गया है। अब तक इस सत्र के विपक्ष के 141 सांसदों को सस्पेंड किया जा चुका है। लोकसभा के 41 सांसदों को और राज्यसभा के 8 सांसदों को आज यानी कि 19 दिसंबर को सस्पेंड किया गया है। 18 दिसंबर को लोकसभा स्पीकर ओम बिड़ला ने 33 सांसदों को सस्पेंड कर दिया था। इसमें नेता अधीर रंजनचौधरी समेत कांग्रेस के 11 सांसद, तृणमूल कांग्रेस के 9, डीएमके के 9 और 4 अन्य दलों के सांसद शामिल हैं। इनमें 30 सांसदों को पूरे सत्र के लिए निलंबित किया गया है, जबकि 3 कांग्रेस सांसदों की सदस्यता बहाली पर फैसला प्रिविलेज कमेटी लेगी। इस पर स्पीकर के पोडियम पर चढ़ने का आरोप है। इन पर स्पीकर के पोडियम पर चढ़ने का आरोप है। इसके बाद राज्यसभा में भी हंगामा हुआ और इसके चलते सभापति जगदीप धनखड़ ने 45 विपक्षी सांसदों को निलंबित कर दिया। इसमें से 34 सांसदों को पूरे सत्र के लिए निलंबित किया गया, जबकि 11 सांसदों की सदस्यता पर फैसला प्रिविलेज कमेटी लेगी। इससे पहले 14 दिसंबर को लोकसभा से 13 सांसद निलंबित किए गए थे। इनमें से कांग्रेस के 9, सीपीआई के 2, डीएमके और सीपीआई के एक-एक सांसद थे। इसके अलावा राज्यसभा सांसद डेरेक ओब्रायन को भी 14 दिसंबर को सस्पेंड कर दिया गया था। राज्यसभा में सांसदों की संख्या 245 है और इसमें भाजपा और उसके सहयोगी दलों के 105, आईएनडीआईए के 64 और अन्य 76 हैं। वहीं लोकसभा में इस समय सांसदों की कुल संख्या 538 है। इसमें एनडीए के 329, आईएनडीआईए के 142 और अन्य दलों के 67 सांसद हैं। इसी पे स्पीकर का कहना है कि सदन में नारेबाजी और तख्तियां लाना सही नहीं है। स्पीकर ओम बिड़ला ने कहा है कि संसद की सुरक्षा चूक मामले में उच्च स्तरीय जांच जारी है। मामले में जांच कमेटी गठित की गई है। पहले भी जब इस तरह की घटनाएं हुई तो पूर्व स्पीकरों के जरिए ही जांच प्रक्रिया आगे बढ़ी। ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि इस घटना को लेकर राजनीति हो रही है। सदन में लोकतांत्रिक व्यवस्था के तहत ही चर्चा होनी चाहिए। स्पीकर ने यह भी कहा कि सदन में नारेबाजी करना, तख्तियां लाना, विरोध करते हुए वेले में जाना ठीक नहीं है। देश के लोग भी इस आचरण को पसंद नहीं करते। लोकसभा से जिन सांसदों को सस्पेंड किया गया है उनका सुरक्षा में चूक मामले से संबंध नहीं है।
अब हम बात करेंगे कि ये खबर अहम क्यों है। ऐसा पहली बार है जब एक साथ इतनी बड़ी संख्या में सांसद सस्पेंड किए गए हैं। इससे पहले मार्च उन्नीस सौ नवासी में राजीव गांधी के कार्यकाल में तिरसठ सांसदों को लोकसभा से निलंबित किया गया था। इस मामले में भी दो पक्ष हैं। विपक्ष का कहना है कि हम सुरक्षा चूक पर गृह मंत्री से चर्चा कराने की मांग कर रहे हैं, जो कि जायज है। वहीं सत्ता पक्ष का कहना है कि संसद की कार्रवाई रोकना, समय बर्बाद करना विपक्ष की रणनीति बन गई है। पिछले सत्र में लोकसभा और राज्यसभा में हंगामे की वजह से कुल एक सौ निन्यानवे पॉइंट तैंतालीस घंटे की कार्रवाई नहीं हो पाई थी। संसद को चलाने में हर मिनट करीब 2.5 लाख रुपए का खर्च होता है। कार्रवाई रुकने से देश के टैक्स पेयर का पैसा बर्बाद होता है। राज्यसभा में आईएनडीआईए के पिचानवे सांसद हैं, जिनमें से तिरपन को निलंबित किया जा चुका है। वहीं लोकसभा में विपक्षी गुट के पास कुल 133 सांसद हैं। अब हम बात करेंगे कि किस नियम के तहत स्पीकर सांसदों पर कार्रवाई कर सकते हैं। जिस संसद की कार्रवाई को आप टीवी पर देखते हैं, उसके लिए नियमों की पूरी एक किताब है। सदन को इसी रूल बुक के जरिए चलाया जाता है। इसी रूल बुक के रूल 373 के तहत यदि लोकसभा स्पीकर को ऐसा लगता है कि कोई सांसद लगातार सदन की कार्रवाई बाधित कर रहे हैं, तो वह उसे उस दिन के लिए सदन से बाहर कर सकते हैं या बाकी बचे हुए पूरे सेशन के लिए भी सस्पेंड कर सकते हैं। वहीं इससे ज्यादा अड़ियल सदस्यों से निपटने के लिए स्पीकर रूल 374 और 374 ए के तहत कार्रवाई कर सकते हैं। कांग्रेस के सांसदों पर रूल 374 के तहत कार्रवाई की गई है। लोकसभा स्पीकर उन सांसदों के नाम का ऐलान कर सकते हैं जिसने आसन की मर्यादा तोड़ी हो या नियमों का उल्लंघन किया हो और जानबूझकर सदन की कार्रवाई में बाधा पहुंचाई हो। जब स्पीकर ऐसे सांसदों के नाम का ऐलान करते हैं तो वह सदन के पटल पर एक प्रस्ताव रखते हैं। प्रस्ताव में हंगामा करने वाले सांसद का नाम लेते हुए उसे सस्पेंड करने की बात कही जाती है। इसमें सस्पेंशन की अवधि का जिक्र होता है। यह अवधि अधिकतम सत्र के खत्म होने तक की हो सकती है। सदन चाहे तो वह किसी भी समय इस प्रस्ताव को रद्द करने का आग्रह भी कर सकता है। अब हम बात करेंगे नियम 374 ए के बारे में कि ये क्या कहता है। 5 दिसंबर 2001 को रूल बुक में एक और नियम जोड़ा गया। इसे ही रूल 374 ए कहा जाता है। यदि कोई सांसद स्पीकर के आसन के निकट आकर या सभा में नारे लगाकर या अन्य प्रकार से कार्रवाई में बाधा डालकर जानबूझकर नियमों का उल्लंघन करता है तो उस पर इस नियम के तहत कार्रवाई की जाती है।
लोकसभा स्पीकर द्वारा ऐसे सांसद का नाम लिए जाने पर वह पाँच बैठकों या सत्र के शेष अवधि के लिए जो भी कम हो स्वतः निलंबित हो जाता है। अब यहाँ पर सवाल है कि सांसद के सस्पेंशन को खत्म करने की प्रक्रिया क्या है। स्पीकर को किसी सांसद को सस्पेंड करने का अधिकार है, लेकिन सस्पेंशन को वापस लेने का अधिकार उसके पास नहीं है। यह अधिकार सदन के पास होता है। सदन चाहे तो एक प्रस्ताव के जरिए सांसदों का सस्पेंशन वापस ले सकती है। क्या इस दौरान सांसदों को सैलरी मिलती है? संसद में व्यवधान पैदा करने के लिए सस्पेंड किए गए सांसदों को पूरा वेतन मिलता है। केंद्र में लगातार सरकारों द्वारा काम नहीं वेतन नहीं की नीति दशकों से विचाराधीन है, हालाँकि इसे अभी तक पेश नहीं किया गया है। अब हम बात करेंगे कि क्या ये पहली बार है कि सांसदों को सस्पेंड किया गया है। सांसदों के निलंबन का पहला उदाहरण उन्नीस में मिलता है। 1989 में सबसे बड़ी निलंबन कार्रवाई हुई थी। राजीव गांधी सरकार के दौरान सांसद पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या पर ठक्कर कमीशन की रिपोर्ट को संसद में रखे जाने पर हंगामा कर रहे थे। इसके बाद विपक्ष के तिरसठ सांसदों को हंगामा करने पर निलंबित कर दिया गया था। वहीं जनवरी 2019 में लोकसभा स्पीकर सुमित्रा महाजन ने दो दिन में 45 विपक्षी सांसदों को सस्पेंड किया था। इसी के अतिरिक्त 13 फरवरी 2014 को लोकसभा स्पीकर मीरा कुमार ने 18 सांसदों को सस्पेंड किया था। सस्पेंड हुए कुछ सांसद अलग तेलंगाना बनाने की मांग का विरोध कर रहे थे, जबकि कुछ अलग राज्य की मांग कर रहे थे। इसके साथ ही आज का हमारा ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.